हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
निगम की साधारण सभा की बैठक में पार्षदों ने पार की मर्यादा। नगर निगम सभागार में मंगलवार को साधारण सभा की बैठक आधे घंटे में संपन्न हो गई। इस बैठक में सफाईकर्मी भर्ती से वंचित अभ्यर्थियों ने घुस जोरदार हंगामा किया और महापौर और मुख्यमंत्री के खिलाफ नारेबाजी की। बैठक में महापौर घनश्याम ओझा प्रस्ताव भी नहीं पढ़ पाए। करीब आधे घंटे बाद राष्ट्रगान कर बैठक संपन्न कर दी गई। बैठक में कांग्रेस पार्षद भर्ती में वंचित सफाई कर्मियों की मांगों को सुनने के लिए महापौर के सामने अड़ गए। इस दौरान बीजेपी पार्षदों ने खड़े होकर सभागार में कांग्रेस पार्षदों से बहस शुरू कर दी। इस बीच महापौर प्रस्ताव को लेकर माइक पर बोलते रहे कि नीचे सफाई कर्मी वंचित अभ्यर्थी हंगामा और नारा लगाते रहे। कांग्रेस दल के उपनेता प्रतिपक्ष गणपत सिंह चौहान से पार्षद प्रदीप बेनीवाल ने माइक छीन लिया। इस पर गणपत सिंह चौहान ने टेबलें बजाकर विरोध जताया। माहौल गर्म हो जाने से दोनों ही दलों के पार्षदों में झड़प की नौबत आ गई। इस पर महापौर ओझा ने तुरंत बैठक संपन्न करने का ऐलान कर राष्ट्रगान शुरू कर दी। बैठक में शहर के विकास को लेकर विभिन्न कार्यों की वित्तीय और प्रशासनिक स्वीकृतियां जारी कर दी गईं। दरअसल विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लगने से पहले शहर में विकास कार्यों की कार्य योजनाओं को प्रशासनिक और वित्तीय स्वीकृति देने को आहूत नगर निगम बोर्ड की साधारण सभा आज सुबह हंगामे की भेंट चढ़ गई और विकास हंगामे में दब गया। नगर निगम की साधारण सभा की बैठक शुरू होने के कुछ देर बाद ही हाल ही में निगम में हुए सफाई कर्मियों की भर्ती में नौकरी से वंचित रहे उम्मीदवारों और उनके समर्थकों ने सभा कक्ष में पहुंचकर हंगामा किया और हंगामे के चलते बैठक को स्थगित करना पड़ा। करीब एक महीने से निरंतर हो रहे राजनीतिक कार्यक्रमों के चलते निगम के साधारण सभा की बैठक टलती रही और आज इस बैठक को होना था। बैठक की शुरुआत में ही हंगामा हो गया। काफी समय बाद हुई इस बैठक में सत्तारूढ़ भाजपा पार्षद और महापौर इस बैठक में आगामी चुनाव को देखते हुए विकास कार्यों को स्वीकृत कराने के लिए सोचकर आए थे, जबकि कांग्रेस पार्षद दल अंतिम दिनों में हो रही इस बैठक को लेकर अब तक किए गए विकास के नाम पर खोखले दावों को लेकर पक्ष को घेरने की तैयारी करके आया था। जोधपुर से JAGRUK TV की रिपोर्ट।